नमस्कार दोस्तों, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं जूनियर इंजीनियर सिविल 900 पोस्ट कोड के क्वेश्चन पेपर के बारे में, जो कि एग्ज़ाम हुआ था यहाँ पे उनतीस तारीख को। आपको बता दें उनतीस अगस्त को। तो कंप्लीट इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इसके बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो इस वीडियो के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए यह है क्वेश्चन पेपर जो कि ये डी सीरीज़ का है। अगर आपने किसी ने भी इसको डाउनलोड करना है, पीडीएफ फाइल चाहिए किसी को भी, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से जाके आप इस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। और अदर सिविल इंजीनियर के से रिलेटेड जो भी टेस्ट हुआ HPSSC Hamirpur के, उनको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जिस प्रकार से पूछे गए थे वो आप देख सकते हैं, क्योंकि इसमें हम आपको जस्ट पेपर ही बताएंगे, आपको सॉल्व करके नहीं देंगे। अगर किसी को सॉल्व करके चाहिए तो वो भी फ्यूचर में कर देंगे। तो फिलहाल देखिए जो कि इस बार पैटर्न क्या रहा है, जो कि एग्ज़ाम आया है, और इसके बाद 906 पोस्ट कोड का एग्ज़ाम भी नेक्स्ट संडे को होने वाला है। तो अगर किसी ने भी इसको डाउनलोड करना है तो कर सकते हैं। देखिए बहुत ही इस बार पेपर में न्यूमेरिकल बहुत कम आए थे। अगर बात करें स्ट्रक्चर की तो काफ़ी कम पूछा गया, आप देख सकते हैं इसमें इस बार कैसा पेपर आया था। तो देखिए आप यहाँ पे देखिए ये जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है सारे के सारे। तो जनरल नॉलेज तो आपको पता ही है, ऐसा आता ही है हमेशा हिमाचल से रिलेटेड। और ये तो हमारी WebSite पे से भी आप इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज जो लिंक दिया है हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, तो देखिए कुंड वियोग झील जो कि मंडी वाला है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया Vedic name of the river Chenab is Asikni. तो यहाँ पे देखिए the report title child labour वाला ये यूनिसेफ था, तो ये वाले क्वेश्चन पूछे गए थे। देखिए यहाँ पे सीडीएन का था जो कि कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क था, स्क्वायर इंक जो कि Twitter से रिलेटेड बात थी। देखिए फ्रेंड वाला आए ये ड्रिल था इसका, जो कि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का नॉर्थ आएगा था, जो कि ट्वेंटी फाइव का नौवां आएगा था। तो यहाँ पे देखिए छब्बीस का जो कि शायद सिस्टर आएगा था, यहाँ पे श्योर नहीं हूँ मैं, बट शायद सिस्टर ही है इसका। तो यहाँ पे देखिए जो कि क्वेश्चन नंबर सताईस है, जो कि यहाँ पे लिखा है प्रोटीन जो कि राइस में होती है, जो कि टाइमाइन है यहाँ पे, ऑप्शन बी है। और जो कि अट्ठाईस का कैंसर होगा था, जो कि ochronosin is responsible for cancer. तो यहाँ पे देखिए the major ingredient of leather is, तो जो कि कोलेजन होता है आप सभी को पता भी होगा, जो कि अ पर्सन स्टैंडिंग, जो कि इसका ऑप्शन बी होगा, कनकेव होगा अगर आपकी इमेज बड़ी आती है। तो नेक्स्ट जो कि यहाँ पे the tool of Harappa वाला ऑप्शन सी है, देखिए कॉपर एंड ब्रॉन्ज वाला। तो यहाँ पे देखिए जो कि हथियार बनाते थे तो किससे बनाते थे, which is known as the Jain temple city, तो गिरनार है जो कि आपका है गुजरात में, तो ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का यहाँ पे, तैंतीस का यहाँ पे मुझे भी श्योर नहीं हूँ मैं, शायद बदन सिंह हो सकता है इसका मुगल एम्पायर बार जो कि जाट ने जो कि ऑर्गेनाइज की थी फोर्स, जो कि यहाँ पे decline the Mughal empire Jat work organise into a political force by, जो कि संगठित हुए थे बदन सिंह के नाम के तले ही शायद हुए थे। The Peshwa becomes the official, तो शायद ये सतारह सौ अड़तालीस है, पेशवा वाला चौंतीस क्वेश्चन नंबर का answer. Who is the known as heroine of the nine quit movement, जो कि थी उन्नीस सौ बयालीस में, तो इसका अरुणा आसफ अली है, ऑप्शन सी।
The policy of subsidiary alliance was formed by Lord Wellesley हो सकता है, ऑप्शन डी इसका। तो आप खुद देख लीजिए एक बार, आंसर की भी आएगी तो उसके रिगार्डिंग हम वीडियो बना देंगे। सैलरीज ऑफ द जजेस of the Supreme Court are drawn from the, शायद कंसोलिडेटेड फंड ही इसका हो सकता है, बाकी अभी पता नहीं, मैं श्योर नहीं हूँ इसका कंसोलिडेटेड फंड होगा या नहीं होगा, पब्लिक फंड कौन सा है, तो इसमें आप ध्यान मत दीजिएगा ज़्यादा बुद्धि फॉर दी। यहाँ पे देखिए थर्टी एट क्वेश्चन है, संविधान में संशोधन हेतु एक विधेयक डैश डैश में प्रस्तुत किया जाता है, either house of parliament, option C है, संसद के कोई भी एक सदन में पेश किया जा सकता है। बाकी हमारी WebSite है देखिए H T T P S Snow Study dot in. ये Panchayati Raj system was adopted to, option B है देखिए decentralise the power of the sorry democracy. और नेक्स्ट फोर्टी है which is the not feature of Indian economics planning, तो ऑप्शन सी में भी इसका हो सकता है, बट आप देख सकते अभी श्योरिटी नहीं है, आंसर की आने के बाद ही पता चलेगा। उसके बाद भी अगर कोई एरर होता तो फाइनल आंसर की आएगी। लेबर वेलफेयर इंक्लूड्स, यहाँ पे डज नॉट इंक्लूड, तो quick promotion in jobs, option D. और 42 का the main type of weathering region in limestone topography is, तो शायद केमिकल वेदरिंग है ये। और 43 का डाइवर्सिटी वाला है, ग्रेटर डाइवर्सिटी, तो ये ट्रॉपिकल मॉइस्ट फॉरेस्ट में ही आएगा। बाकी यहाँ पे Pyongyang is the capital of, तो ये है भैया नॉर्थ कोरिया की। राजस्थान में ड्राई, तो इसका पता नहीं इसका क्या होगा। तो which is the important red soil area, जो कि साउथर्न रीजन वाले हैं वैसे पेनिसुलर, हाँ यहाँ पे लिखा है साउथर्न पेनिसुला, जो कि आंध्र प्रदेश वाले रीजन है, आप सभी को पता है ये वाले एरियाज है। एंटोनिम ऑफ सर्फ वगैरह, तो इंग्लिश के क्वेश्चन आ गए तो आप इसको मैच कर लीजिएगा। बाकी हिंदी के आगे तो यहाँ पे देखिए जनरल नॉलेज इस प्रकार से था जो कि ख़त्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सॉइल इंजीनियरिंग के आ गए हैं, जियो टेक्निकल के, तो यहाँ पे देखिए तो ये ऊपर वाला आपको सॉल्व करने के लिए। Next accurate determination of water content is made by, देखिए ओवन ड्राइंग मेथड है, इससे पहले भी शायद एक आया था लेबोरेटरी मेथड फॉर यहाँ पे वाटर कंटेंट के लिए जो कि है, तो वो भी ओवन ड्राइंग मेथड है। तो दोनों ऑप्शन के ओवन ड्राइंग ओवन ड्राइंग है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए the liquid limit and plastic limit exist in clay soil, clay soil में ही दोनों होती है। ग्रेवल्स में तो आपको पता ही है लिक्विड लिमिट मिल सकती है बट प्लास्टिक लिमिट नहीं मिल सकती है। सिल्ट सॉइल में भी थोड़ी बहुत हो सकती है बट सिल्ट में जो कि आपके यहाँ पे प्लास्टिक लिमिट नहीं होती है, और सैंडी सॉइल में तो होती नहीं, आपको पता ही है। तो प्लास्टिक लिमिट होती है क्ले में, और सिल्टी सॉइल में भी वो भी होती है, बहुत कम होती है बट ये। फेरेटिक लाइन is defined as, तो ये वाला क्वेश्चन भी आ गया देखिए, जो कि डैम्स वगैरह में होती है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे lateral earth pressure retaining walls, तो उसके बारे में आ गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ पे टोटल एक्टिव अर्थ प्रेशर के रिगार्डिंग पूछ लिया गया, the angle and internal friction के बारे में। तो नेक्स्ट देखिए बहन ड्रेनेज वाला ये पूछ लिया गया है, अब failure wedges twelve in the retaining walls, तो यहाँ पे देखिए ये सारे के सारे जो टेक्निकल के ही क्वेश्चन है। देखिए under remain pile are generally, तो यहाँ पे देखिए अभी भी चले हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फिर आ गया ये देखिए फिर से लिक्विड लिमिट वाला क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, हंड्रेड बॉल वाला, the Westergaard analysis used for, यहाँ पे देखिए तो सैंडी सॉइल वगैरह के लिए यहाँ पे देखिए यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट, ये भी सॉइल का ही है। तो देखिए फिफ्टी थ्री के बाद सिक्सटी सेवन तक सॉइल इंजीनियरिंग के जियो टेक्निकल के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो अभी अच्छा क्वेश्चन पेपर आ रहा है। अगर बात करी जाए आपको पढ़ने के लिए पता है, पहले आपको न्यूमेरिकल वही आता था, स्ट्रक्चर आता था, तो इसमें आप पढ़ सकते हो अच्छे से। देखिए वॉइड रेशियो वाला क्वेश्चन आ गया जीरो पॉइंट फाइव वाला, तो यहाँ पे देखिए पोरोसिटी फाइंड करनी है, आपको पता ही है इसका फॉर्मूला जो कि यहाँ पे वॉइड रे पोरोसिटी का क्या होता है। तो देखिए इसका शायद यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट आएगा। Sunlight in context with water bodies, तो ये वाला आ गया। देखिए असर्टेशन ऑफ the water यहाँ पे done remove water is in done to remove, तो यहाँ पे देखिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड उसके रिगार्डिंग आ गया। दी टेम्परेरी हार्डनेस किस कैसे रिमूव की जाती है, the rate of silting और इन रिजर्वायर, तो यहाँ पे देखिए रिजर्वियर इंक्रीज द पॉपुलेशन, तो ये वाला आ गया है आपका वेस्ट वाटर इंजीनियरिंग जो कि डिप्लोमा में होती थी। तो ये डिप्लोमा का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पेपर जो भी डिप्लोमा के लोगों के लिए शायद यहाँ पे बोला भी गया था, क्योंकि जो दूसरे क्वेश्चन आते हैं डिग्री लेवल के आते हैं, तो ये एक अच्छा क्वेश्चन पेपर माना जा सकता है जो कि पहले से आता है। देखिए कंक्रीट रोड कैसे होते हैं, ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। फ्लोटिंग ग्रेडियंट, तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे आ गया है आपका ट्रांसपोर्टेशन जो कि हाईवे इंजीनियरिंग है, सुपर एलिवेशन वगैरह पूछ लिया गया। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन अच्छे रहते हैं, इसमें स्टूडेंट पढ़ भी सकते हैं अच्छा और स्कोर भी अच्छा कर सकते हैं मे बी, क्योंकि इसमें कोई भी शक नहीं है। बट क्वेश्चन पेपर ऐसा ही होना चाहिए। अगर आप आगे भी देखेंगे देखिए बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे आगे आरसीसी से आपके कंक्रीट वाले क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। देखिए आगे यहाँ पे देखिए बीम्स वगैरह आ गए हैं, क्रॉस स्लोप्स आ गए हैं, टेनन देखिए यहाँ पे राउंड अबाउट्स आ गए हैं, अंडरटेकिंग यहाँ पे फिर से हाईवे का ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। फिलहाल यहाँ पे देखिए फ्लोर्स वर्टिकल अगेंस्ट, यहाँ पे देखिए सनलाइट रूफ वगैरह के बारे में पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्वेश्चन आ गया, due to attack of the dry root of timber वाला क्वेश्चन आ गया है, ये वाला आ गया। देखिए यहाँ पे ये कंक्रीट वाले से ही यहाँ पे है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्ले एंड सिल्ट वाला गुड ब्रिक्स सॉरी ब्रिक्स वाला क्वेश्चन आ गया, ये भी आपका है। देखिए कंस्ट्रक्शन मटेरियल से क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे के सारे। तो यहाँ पे देखिए केमिकल वाला ये कंस्ट्रक्शन मटेरियल वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए ब्लैक कॉटन सुटेबल, तो यहाँ पे देखिए बाकी हेडर वगैरह है कंस्ट्रक्शन मटेरियल का, डीपीसी वाला है देखिए यहाँ पे टू सेंटीमीटर वाला। तो यहाँ पे देखिए ब्लिस्टरिंग वगैरह के रिगार्डिंग यहाँ पे क्वेश्चन है दी हाईएस्ट। यहाँ पे देखिए इजीली आप देख सकते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो रही है मुझे पता है।
देखिए ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया ना, स्लम्प टेस्ट ईच लेयर, तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फाइव टाइम्स की जाती है। I S code से क्वेश्चन पूछा गया द एग्रीगेट कंटेनिंग, तो अभी स्लम्प को तीन लेयर में ही भरा जाता है, पहले चार लेयर में भरा जाता था। तो यहाँ पे देखिए विकट अपरेटस ग्यारह नाइनटीन ग्यारह सौ निन्यानवे जो कि कोड है, यहाँ पे देखिए विकट अपरेटस कंसिस्टेंसी और जो कि सेटिंग टाइम दोनों ही यहाँ पे टेस्ट करता है। तो यहाँ पे देखिए जो कि आपका सी पी एम से क्वेश्चन आ गया था, कंस्ट्रक्शन प्लानिंग मैनेजमेंट का जो कि है, यहाँ पे देखिए ये टी नॉट वगैरह आ गए थे, उसी से क्वेश्चन थे। तो यहाँ पे देखिए अभी तक देखिए अभी थोड़ा थोड़ा यहाँ पे I S B वगैरह स्टील स्टील वाला स्टील स्ट्रक्चर के क्वेश्चन चल पड़े हैं। देखिए तो वन थर्टी थ्री क्वेश्चन हो गया, अब स्टील थोड़ा सा शुरू होता है। देखिए यहाँ पे जोड़ों के लिए होता है, तो देखिए स्टील के क्वेश्चन आना शुरू हो गए हैं। यहाँ पे अभी ग्राउंड स्लोप्स वगैरह चली हुई है। देखिए अर्थक्वेक का थोड़ा बहुत यहाँ पे देखिए अब थोड़ा सा स्ट्रक्चर के क्वेश्चन आना शुरू हुए हैं। यहाँ पे देखिए ये फ्लूइड्स वगैरह के हैं। तो यहाँ पे देखिए चालीस क्वेश्चन शायद में भी थोड़े बहुत आए होंगे, इसमें भी हाइड्रोलॉजी है, लेसिस है, राइम थ्योरी है। तो यहाँ पे देखिए आपके दस बीस बीस शायद जाइंट डायग्राम का क्वेश्चन आ गया था ये फिर से। यहाँ पे देखिए हाइड्रोलॉजी का क्वेश्चन है, सेंसिटिविटी यहाँ पे देखिए। तो यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे देखिए सर्वे का क्वेश्चन आ गया, कंटिलीवर बीम का आ गया। तो इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी कम क्वेश्चन जो कि पूछे गए थे स्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो अगर पूछे गए थे तो स्टील स्ट्रक्चर से पूछे गए, आरसीसी स्ट्रक्चर से पूछे गए, इन्फोर्स करने। पर दूसरा वाला जो कि हमारा होता है आता था एम एफ एम, उससे रिलेटेड आते थे, वो बहुत ही कम पूछे गए। देखिए फ्लैकीनेस वगैरह ऊपर पूछे गए हैं। तो काफ़ी अच्छा पेपर था इस बार अगर कहा जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर ख़त्म हो गया। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो चलेगा लाइक और शेयर करना भूलिएगा। आज में इतना ही, धन्यवाद।